म्हारी माटी म्हारे लोग, म्हारी माटी म्हारे लोग।
नमस्कार, स्वागत है आप सबका MHARI MATTI MHARE LOG में। और आज हमारे साथ हैं haryana की कोकिला, haryana की सबसे फेमस गायिका मीनाक्षी पांचाल वर्मा जी। तो आइए प्रोग्राम शुरू करने से पहले जान लेते हैं मीनाक्षी जी के बारे में।
सोनीपत के गांव डीगल में जन्मी मीनाक्षी पांचाल की स्कूली शिक्षा Indian modern secondary school Sonipat से हुई और इसके बाद इन्होंने रोहतक के राजकीय महिला कॉलेज से स्नातक की शिक्षा प्राप्त की। इसके बाद meenakshiverma ने प्रयाग संगीत समिति इलाहाबाद से संगीत विशारद की डिग्री प्राप्त की। बचपन से ही गायन का शौक रखने वाली मीनाक्षी पिछले सोलह साल में लगभग पाँच हज़ार गीत गा चुकी हैं, जिनमें एल्बम्स के अलावा haryanavi फिल्म करम, माटी करे पुकार और आठवां वचन प्रमुख हैं। haryana के प्रसिद्ध म्यूजिक डायरेक्टर mukeshverma से विवाह के बाद मीनाक्षी पांचाल वर्मा अपनी घरेलू जिम्मेदारियों के साथ साथ पति के संगीत कार्यों में भी हाथ बटाती हैं।
मीनाक्षी, अगर हम बात करें कि आपके गाने के बारे में, आपको ये गाने का शौक कब से लगा था?
अ, गाने का शौक मुझे बचपन से ही था। अ, जब मैं छोटी थी पाँच या छः साल की, तो उस टाइम जो भी गाना टीवी में आता था तो मैं वो गुनगुनाती थी साथ और मुझे याद हो जाते थे सारे, तो मुझे तब से ही शौक था।
ना कहीं ना कहीं भगवान की देन है ये आपके, कहीं ना कहीं बनावट में ही है।
हाँ, ये भगवान की देन है क्योंकि हमारे घर में कोई नहीं गाता, मेरे पापा, मम्मी, दादा-दादी कोई भी नहीं।
अच्छा, लेकिन वो सुनते हैं आपको।
हाँ, वो मुझे सुनते, पापा को थोड़ा शौक है मतलब फ़िल्म्स का देखने का या गाने सुनने का।
हम्म
अ, शायद मुझे लगता है उनके शौक से ही मुझ में गा गायकी का जो गुण है ये भी आ
ओके, तो उन दिनों में जो आप गीत गुनगुनाते थे बचपन में, उसमें से कोई गीत याद है जो आपका फेवरेट उस टाइम में रहा होगा?
हुँ। अ, उन दिनों ये फ़िल्म्स आती थी जैसे अ, दिल वाले दुल्हनिया ले जाएँगे, राजा हिंदुस्तानी, तो इनके मैं गाती रहती थी।
तो वो परदेसी परदेसी,
हाँ, ये ज़रूर गाती थी। पूछो ज़रा पूछो और वो मेहंदी लगा के रखना।
इनमें से कोई एक गीत गुनगुनाइएगा।
मेरे ख्वाबों में जो आए, आके मुझे छेड़ जाए, उससे कहो कभी सामने तो आए, मेरे ख्वाबों में जो आए।
वाह, बहुत खूब। आपने कभी जब स्टेज पे परफॉर्म किया तो पहला कौन सा प्रोग्राम था जब आपने स्टेज पे परफॉर्म किया था?
पहली बार मैंने स्टेज पे अ, जब मैं फोर्थ क्लास में थी तब किया था।
अच्छा, इतनी छोटी सी उम्र में।
इतनी छोटी सी उम्र में, क्योंकि क्लास में जैसे मैम गाने सुनते थे बच्चों से शनिवार के दिन कि भई सुनाओ कुछ, तो मैं गाने सुनाती थी, तो वो मेरी एक मैम थे, उनको वो बहुत पसंद आते थे और उनको मेरी आवाज़ भी बहुत अच्छी लगती थी। तो वो अ, जैसे स्कूल में एक वार्षिकोत्सव होता है, उसके लिए जो टीचर आते हैं तैयारी करवाने के लिए, तो उन्होंने उनको बताया कि मेरी क्लास में एक बच्ची है जो अच्छे गाने गाती है, आप उसको एक बार देखिए, उसकी आवाज़ सुनिए और जो वार्षिकोत्सव है उसमें उससे गवाइए। तो जो हमारे वो टीचर आते थे सतीश रंगीला जी, तो उन्होंने पहली बार मुझे बुलाया और सुना, तो उन्होंने कहा वाह भाई बच्ची तो अच्छा गा रही है।
अच्छा,
तो पहली बार फोर्थ क्लास में उन्होंने मुझसे एक देशभक्ति गीत गवाया स्टेज पर। तो लोगों ने खूब तालियां बजाई, खूब उन लोगों ने बोला कि भाई छोटी सी बच्ची ने गाया है। और तो फोर्थ क्लास से फिर मैं ट्वेल्थ तक मतलब गाती रही थी स्कूल में। तो
ओके। दर्शकों, ये बात ध्यान रखना कि जो आपकी तालियां होती हैं, जब भी कोई बच्चा आपके सामने कोई गीत गा रहा हो, कोई इस तरीके से आपकी जो उसकी उसका जो हौसला अफजाई करती हैं ये तालियां, ये बहुत काम आती हैं। उन तालियों की ही गड़गड़ाहट का ही कुछ असर है कि आज मीनाक्षी यहाँ बैठी हैं, क्योंकि वहीं से एक शुरुआत हुई। जब बच्चा मंच पे आया और उसने कुछ गुनगुनाया और आपकी जो तालियों ने, से, ने जो उसकी हौसला अफजाई की है, वही वह एक रास्ता बना के गई है इस बच्ची का कि आज ये हमारे सामने इस प्रोग्राम में बैठी हैं और आज haryana की ये रेयर ऑफ रेयर सिंगर हैं। तो जब आपने ये गाने का मंच पे शुरुआत की, haryanavi गाना कौन सा था पहला जब आपने गाया?
haryanavi जैसे मैं स्कूल से मैंने शुरुआत की, फिर मैं फोर्थ से नाइन्थ क्लास में आ गई। तो नाइन्थ क्लास में जो वही हमारे टीचर आते थे सतीश रंगीला जी, उन्होंने मेरे वो स्पेशल मुझे बोला कि अपने पापा को बुलाना कल, मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। तो पापा से वो मिले और उन्होंने बताया कि मेरा गाना सुनाया उन्होंने जो मैंने गाया था वार्षिकोत्सव में उस साल। तो वो हिंदी भाषा के ऊपर था एक गाना। तो उन्होंने कहा कि देखो बे, अपनी बेटी की आवाज़ सुनो। तो पापा खुद हैरान थे, उन्होंने मतलब वो जैसे आर्मी में थे, उनको इतना पता नहीं था कि भाई बच्चे गाते हैं और हमारे शौक़ के बारे में कुछ उनको पता नहीं था तब तक, मेरे शौक़ के बारे में। तो पहली बार उन्होंने सुना जैसे स्पीकर्स पे चलता हुआ गाना, तो उनको बहुत अच्छा लगा। तो हमारे सर ने भी काफ़ी तारीफ़ की कि भाई आपकी बेटी आगे बढ़ सकती है, आप उसको इस लाइन में आगे बढ़ाइए, इसका साथ दीजिए। तो उन्होंने पहली बार एक कैसेट की डिमांड की कि भाई हम एक कैसेट बनाने वाले हैं कावड़ के लिए, भोले के गाने बनाने वाले, तो उसमें हम इससे एक दो गाना गवाएंगे, तो आप उसकी परमिशन दे दीजिए। तो पापा ने कहा ठीक है।
<laughs> तो जब आपने ये शौक आपका सामने आया या आपके गुरुजी ने बताया, तो आपकी मम्मी पापा का असर, मतलब उनका रिस्पॉन्स कैसा रहा था आपको?
उनका रिस्पॉन्स ठीक था, वो उनको ये था कि भाई बच्चे में जो टैलेंट है वो आगे आना चाहिए, तो उनको कोई दिक्कत नहीं थी ऐसी। और पहली बार फिर मैंने वो भोले के जो गाने किए, रिकॉर्ड किए, तो उसके बाद फिर श्री स्वर्गीय श्री मनफूल डांगी जी, वो हमारे शहर से ही बिलोंग करते, सोनीपत से।
हाँ जी, हाँ, बड़े सीनियर लेखक भी रहे हैं वो haryana के, काफ़ी गीत लिखे थे उन्होंने।
हम्म हम्म वो हम्म तो अपने शहर में ही जैसे मैं एक दो थोड़े छोटे मोटे कोई भी स्टेजेस वगैरह कहीं होते, वही सर मुझे लेके जाते थे सतीश जी।
तो ऐसे ही उनको दिख गई मैं कि भाई ये बच्ची है हमारे शहर की, गाती है। तो उन्होंने भी यही कहा कि भाई इसको आगे बढ़ना चाहिए, और वो हमारी कास्ट से भी थे, तो उन्होंने ज़्यादा अपनापन दिखाया कि भाई ये तो हमारी बच्ची है।
अच्छा, चलो कहीं ना कहीं से मुझे लगता है कि कलाकार की कास्ट ज़्यादा कॉमन थी क्या, क्योंकि वो बहुत सीनियर कलाकार थे और जब उन्होंने आपको पहचाना है तो उन्होंने आपके गुण को पहचाना, और इसलिए वो गुण जो होता है वो सबको प्यारा लगता है कि बच्चा है जो गुणी है, और शायद इसलिए उन्होंने भी आपको कहीं मोटिवेट किया है।
हम्म। <laughs> और
तो जैसे मीनाक्षी के पेरेंट्स ने एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया, तो आप भी अगर अपने बच्चों को ऐसी ही कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स दोगे तो मुझे लगता है कि उनमें भी वो गुण स्वाभाविक और आगे आ सकते हैं। क्योंकि बहुत सारे घरों में ये कहानी होती है कि बच्चों उनको अप्रिसिएशन नहीं मिलती परिवार से ही, और वो कहीं ना कहीं टैलेंट दब जाता है। तो ये बात समझने की है कि पेरेंट्स का पॉजिटिव एटीट्यूड काम आता है ऐसे में। तो पहली बार आपकी जो एल्बम रिलीज हुई या एल्बम रिकॉर्ड हुई वो कावड़ की थी।
हाँ, वो कावड़ की थी। और उसके बाद एक दो साल का जैसे ब्रेक लग के नाइन्थ क्लास में हुई थी, फिर एक साल का ही ब्रेक लगा था अगली क्लास में, टेंथ क्लास में, जब मैं सिर्फ पंद्रह साल की थी, तो श्रीमन फूलडांगी जी ने, मतलब मैना कैसेट कंपनी उस टाइम बहुत नाम था, तो उसमें उन्होंने एक दो उस टाइम नाटक चलते थे, नाटक जो, हाँ हाँ, जैसे राजेश सिंहपुरिया जी, श्री नरेंद्र बल्हारा जी, ये नाटक जैसे घरेलू पारिवारिक, तो वो पारिवारिक एक दो उन्होंने ना नाटक बनाए, तो उन नाटकों में उन्होंने मतलब मुझसे गाने रिकॉर्ड करवाए मैना कैसेट कंपनी में।
हम्म। अच्छा। हाँ हाँ। हम्म। ओके। हाँ, एक दौर रहा था बीच में जब सी डी पे नाटक काफ़ी आते थे। ओके। हम्म
तो उसके बाद वो मुझे लेके चले गए रेडियो स्टेशन रोहतक, आकाशवाणी केंद्र कि युवा वर्ग में भी तेरा सिलेक्शन करवाने के लिए, फॉर्म वगैरह भरने के लिए।
हम्म।
तो वहाँ पे जैसे ही हम गए तो वहाँ आगे से आ रहे थे श्री नरेंद्र बल्हारा जी, उनसे मुलाकात हुई।
ओके।
तो उन दिनों उनको एक सिंगर की ज़रूरत थी, एक लड़की की। तो उन्होंने मिलते ही यही बोला कि दादा हमें सिंगर चाहिए, लड़की हो कोई। तो उन्होंने कहा ये मेरे साथ है, इससे गवा के देख लीजिए। तो वो उसी टाइम मुझे चीता कैसेट कंपनी में लेकर गए और वहाँ पे मुझसे गाना रिकॉर्ड करवाया।
हम्म
श्री गुरु गोरखनाथ जी की कोई कैसेट थी, उनका टाइटल सॉन्ग था एक, तो वो रिकॉर्ड करवाया और उनको वो पसंद आया।
हम्म।
तो तब के बाद उनके जितने भी नाटक थे, हर नाटक में फिर मुझे ही वो बुलाने लगे और सारे गाने मुझसे रिकॉर्ड करवाते थे, जो भी फीमेल पार्ट होता था।
ओके, तो ये सब आप उन दिनों में करते थे जब आप स्टूडेंट थे और शायद कॉलेज भी नहीं आए थे या कॉलेज आ चुके थे?
हाँ, मैं स्टूडेंट थी तब। नहीं नहीं, टेंथ नाइन्थ टेंथ क्लास में ही थी तब।
तो टेंथ में आप एक प्रोफेशनल काम का हिस्सा बन चुकी थी।
बिल्कुल,
हाँ, बहुत अच्छी बात है haryana में। और ये ख़ास बात और है देखने की, खासकर कलाकारों के लिए, कि मीनाक्षी ने जिनके साथ काम किया है उनका नाम ले रही हैं। बहुत सारे कलाकार अपने गुरुओं का या जिन्होंने उनके लिए सहयोग किया है उसके नाम से बचते हैं बाद में कुछ कदम आगे बढ़ने के बाद। ये बहुत अच्छी बात है कि आप अपने जिन्होंने भी आपका सहयोग किया है उनके नाम आप मेंशन कर रही हैं अपने इंटरव्यू में।
वो तो लेना ही चाहिए अपने जीवन में, जहाँ से शुरुआत की है, जिन्होंने आगे बढ़ाया है, तो उनका नाम लेने में क्या हर्ज है, कोई बुराई होनी नहीं चाहिए नाम लेने में।
तो जब आप कॉलेज में आ गए तब आपका ये शौक जो था पहली बार कॉलेज के सामने कब आया था?
अ, जैसे अ, अभी तो स्कूल टाइम में ही, जैसे मैं अब टेंथ में थी तो जैसे काम आने लगा, बार बार रिकॉर्डिंग्स हो रही थी, तो दादा दादी ने थोड़ा ऑब्जेक्शन उठाया, रिश्तेदारों ने भी, कि भाई लड़की से गवा रहे हो, ये कोई काम है गाना ये।
अच्छा,
तो मतलब एक महीना तक नाराज़ भी रहे थे दादा दादी ने, बात तक नहीं की थी मेरे पापा जी।
तो उनकी नाराज़गी क्या थी कि छोरी गाना गाओ?
हाँ भाई लड़की से गाना गवा रहा है। पहले तो एक दो बार गई तो कोई ऐतराज नहीं था, लेकिन रोज़ रोज़ जब होने लग गया ये कि रिकॉर्डिंग्स आ रही हैं, इधर से काम आ रहा है, भाई ये गाना करना है,
मतलब जब उसका व्यावसायिक रूप शुरू हुआ तो उनको तकलीफ हो गई।
तो उनको हो गया कि भाई रोज़ लेके जाना गाना, इसकी रिकॉर्डिंग करवाना, ये भाई लोग हमसे कहते हैं। दादा दादी भी तभी बोलते थे कि लोग बोलते थे, कोई रिश्तेदार,
हाँ, तो कभी जानने की कोशिश की वो जो लोग थे वो बोलते थे वो कौन थे, वो रिश्तेदार थे या पड़ोसी थे?
वो रिश्तेदार थे, रिश्तेदार। तो पापा ने फिर भी एक महीना तक मतलब दादा दादी ने बात नहीं की, फिर भी पापा ने कहा कि नहीं, जो बच्चा जिस काम में आगे बढ़ रहा है तो मैं उसको बढ़ाऊंगा। और मतलब उन्होंने उनकी नाराज़गी भी सही। उसके बाद दादा दादी को भी फिर लगने लग गया कि भाई लड़की का नाम हो रहा है चारों तरफ। वो खुद सुनते थे तारीफ़ें स्कूल से या कैसेट्स देखने लगते, नाटक देखते थे, तो उनको अच्छा लगता था। फिर फिर वो मतलब नाराज़गी उनकी दूर हो गई थी।
यही कन्विक्शन की बात है कि एक पिता को इस बात ने की कन्विक्शन थी कि मेरी बेटी जो है वो सही राह पे है, उसमें टैलेंट है, वो आगे आना चाहिए, इसमें गलत भी क्या है। और ख़ासकर समाज में ये जो लोग हैं, कुछ किरदार हैं कि जिनको हम रिश्तेदार कहते हैं, उनमें कहीं अपनेपन वाली बात नहीं। अगर उनमें अपनेपन वाली बात होती तो वह इस ढंग से कान भरने वाली बात नहीं करते, क्योंकि बुजुर्गों को कहीं ना कहीं अनकम्फर्टेबल ऐसे ही लोग करते हैं जो ऐसी ही रॉन्ग सलाह देते हैं, और वो सलाह कहीं बच्चे को आगे बढ़ाने की नहीं होती। उसको ऑप्शनल कैरियर भी नहीं बताते कि ये नहीं इसको ये बना देंगे हम अपनी सलाह से, ऐसा भी नहीं होता। वो कहीं ना कहीं फियर में ही होते हैं कि जब इनकी छोरी आगे बढ़ गई तो हमारी कदम पाछे ना कंसिडर हो जाए। असल फियर यही होता है। तो आप भी ध्यान रखिएगा कि कभी भी ऐसा अगर जब आपका बच्चा आगे बढ़ रहा है तो उसके प्रति अगर आपके कोई अड़ोसी पड़ोसी रिश्तेदार आपके कानों में ऐसे भर रहे हों तो आप उनको ज़्यादा तवज्जो ना दें और अपनी कन्विक्शन पे ध्यान दें, जैसे इनके पिता ने किया है। और ख़ासकर अगर आपका रोल भी किसी रिश्तेदार का है तो वहाँ भी ध्यान रखना कि किसी दूसरे के घर में जाके उसके कान में गलत बात ना भर के आएँ उसके पेरेंट्स के बारे में, क्योंकि इससे बहुत सारा टैलेंट पीछे रहता है। और haryana में इस बात को बहुत तवज्जो दी जाती है कि लोग के मैं कहेंगे। तो मैं मानता हूँ कि आपने, आपके पिता ने बहुत अच्छा काम किया आपको इतने अच्छे ढंग से मोटिवेट करके।
नहीं, मेरे पिता ने मेरा मतलब शुरू से और मतलब जब तक मेरी शादी हुई है और आज भी आज भी उनको मैं एक बार बोल देती हूँ कि मुझे यहाँ जाना है या तो मुझे ऐसे आपसे काम है, आपको मदद करनी है, तो वो तैयार रहते हैं बिल्कुल उसी टाइम।
ये बहुत अच्छी बात है कि ऐसे भाई या पिता अगर साथ दे, क्योंकि जैसा haryana का समाज है अगर उसमें अगर भाई या पिता साथ हो तो लोग फिर भी अच्छा मानते हैं कि चलो या बेटी ठीक है इसके साथ में अगर भाई आया है या पिता आया है, तो उन्होंने, मैं मानता हूँ कि उन्होंने अच्छा रोल निभाया इस मामले में।
और उसके बाद दो हज़ार पाँच में जब मैं इलेवेंथ में हुई तो जैसे नाटक चलते, नाटकों में तो सिंगिंग आने ही लगी थी, तो फिर नाटक सीडीज़ वगैरह ये भी थोड़ा इनका दौर घटता गया। और फिर आया था पहली बार एल्बम्स का दौर, जब गाने ही होते थे सारे, नाटक वगैरह कम होने शुरू हो गए थे।
हाँ, पूरी जो कैसेट थी वो गानों की होती थी, कैसेट या सीडी जो होती थी।
हाँ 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 हाँ, तो वो पहली बार जैसे करमवीर फौजी जी ने शुरू किया था ये, उनका काफ़ी हिट रहा था, पानी वाली पानी प्यादे, डीजे डीजे टाइप के सॉन्ग।
हाँ, वो हमारी एक रागनी थी लाडो फिल्म की, उस पर उन्होंने एक पंजाबी ट्यून पे गाना भरा था।
हाँ बिल्कुल, हाँ यही था।
हाँ,
तो डीजे वगैरह, मतलब भी बीट पे जैसे जो सॉन्ग चलते हैं, हाँ बिल्कुल।
डीजे बीट पे एक एल्बम आनी शुरू हो गई थी,
तो वहाँ से फिर
उसमें पहला गाना कौन सा था?
उसमें मेरा था ये पतला दुपट्टा तेरा मुंह देखे, मुंह देखे गोरी मुंह देखे, मेरे ओढ़न पहरण के से दिन पिया बात बात पे क्यों झीखे, ये वाला। तो ये काफ़ी हिट रहा था। और उसके बाद तो करमवीर फौजी जी के काफ़ी कैसेट्स थी जो मतलब हिट थी, एल्बम्स थी, तो उनमें साथ में मेरा ही होता था सिंगिंग, मेरी और उनकी।
ओके, मैं दर्शकों को यहाँ एक बात बता दूं कि जब हमने haryanavi पॉप बनाना शुरू किया था, जब पहली बार haryana का haryanavi पॉप बना था वो गिटपिट गिटपिट था। उसके बाद हमने गिटपिट टू गुटर गो बनाया, देसी का पौवा बनाया। कई सालों था जब सिर्फ और सिर्फ मैं ही ये haryanavi के नए गाने बना रहा था और उसमें ज़्यादातर जो सिंगर थे, जैसे अगर आपने सुना होगा आधी सी रात मेरी नींद उचट गई, हेली में बढ़ गए चोर, तो उसमें ज़्यादातर सिंगर बम्बई से होते थे। कहीं उदित नारायण जी ने गाया, कभी आदित्य नारायण ने गाया, तो कहीं पूर्णिमा ने गाया था। क्योंकि उस वक्त में haryana में सुर का और सुर के साथ भाव के कॉम्बिनेशन वाले कलाकार नहीं थे कि जो थोड़े से मॉडर्न ट्यून में गा सके। इस कमी को मैं सही में कहता हूँ कि इस कमी को पूरा किया है मीनाक्षी ने। जब मीनाक्षी से मेरी पहली बार मुलाकात हुई और मैंने अक्षय को मैंने सुना, तो मैंने तब के बाद से बम्बई से ज़्यादातर गाने गवाने कम कर दिए haryanavi में, क्योंकि वो जो एक ऑप्शन चाहिए था सही में जिसमें एक वो टैलेंट हो कि जो भाव को समझे और जो इसके एक्सप्रेशन को समझते हुए सुर में भी जो पक्का हो, उस रिक्त जगह को मीनाक्षी ने भरा था।
और आपकी मेरी मुलाकात भी स्कूल टाइम में, जब मैं स्कूल में थी तभी हो गई थी, कॉलेज में भी नहीं आई थी तब।
तभी वो हमने कहीं ना कहीं जो आपके ग्लिम्स थे कलाकारी के, वो ग्लिम्स को समझा था कि आप बहुत सोबर रहते हुए भी आवाज़ के एक्सप्रेशन में बहुत अच्छा गाते थे। आपके पति भी संगीतकार हैं, गायक भी हैं,
जी, वो संगीतकार हैं और गायक भी हैं।
तो ये कॉम्बिनेशन आपके बारे में आप कैसा क्या कहेंगे कि जो एक पति है वो संगीत से ही हैं और संगीत ही बनाते हैं?
<laughs> ये कॉम्बिनेशन तो मैंने खुद ही चुना है और मैं यही चाहती थी शुरू से कि मतलब मेरी ये जो कला है सिंगिंग की, मुझे शौक़ है, ये कभी रुकना नहीं चाहिए। मतलब किसी अगर आम आदमी से शादी कर ली या उसने आगे काम नहीं करवाया या नहीं गाने दिया तो क्या होगा, ये मुझे एक डर रहता था। तो एक अच्छे जीवन साथी के रूप में मुझे मिस्टर mukeshverma जी से जब मुलाकात हुई तो देखा उनके गुणों को, उनकी आदतों को, तो मुझे अच्छा लगा।
तो आज जैसे सात आठ साल हो गए हैं आपकी शादी को, तो आपको लगता है कि वे अपने जो गुण अपने उस वक्त में देखे थे उन पे खरे उतरे हैं?
बिल्कुल।
ये वो बच्चे और ख़ासकर उन पेरेंट्स के लिए सोचने की बात है जो अपने बच्चियों के लिए राइट मैच ढूंढ रहे हैं। जो जिस फील्ड से है बच्चा, अगर उसी फील्ड से ही उसके सहयोगी होंगे या उसके जो पति हैं या पत्नी है अगर उसी फील्ड से होंगे तो शायद जीवन ज़्यादा सुखमय हो सकता है। इस बात का ध्यान दें, अपनी इच्छाओं को या अपने प्रोफाइल को बच्चों पर ना थोपे। इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है, क्योंकि दोनों मीनाक्षी और मुकेश दोनों मिलके बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
और मतलब जैसे जो पहले काम किया था उससे तो बेस्ट ही काम किया है, मतलब उनके साथ, मतलब जो भी काम उनके साथ किया मैं अपना बेस्ट मानती हूँ उसको। और आज भी और शादी से पहले भी किया है, तो उनका काम एक अलग है जिसको मैं मतलब अपना उसमें मानती हूँ कि भाई मेरा फेवरेट है।
ओके, तो अगर जो गाने आपने अब तक गाए उनमें से सबसे फेवरेट गाना कौन सा मानते हो आप?
वैसे तो काफ़ी गाने हैं मुझे जो पसंद है मेरे। एक फिल्म करम सोनोटेक कैसेट कंपनी से आई थी, उसमें है पीपी पपीहा बोला बाग में। और एक
इस गाने को हम अक्सर चैनल पे दिखाते भी हैं,
हाँ जी, ये ये अच्छा लगता है मुझे। और एक फिल्म आठवां वचन, उससे आया था, एक काफ़ी पॉपुलर हुआ था वो गाना, मात मनाए मरवाइए ना।
तो हम चाहेंगे कि आप दर्शकों को एक बार पी पी पपैया को गुनगुना के सुनाएं।
पी पी पपीहा बोल्या बाग में, पी पी पपीहा बोल्या बाग में, तेरा पिया के सा बोल रे पपीहा बैरी, न्यू मत बोल रे जुल्मी बाग में, न्यू मत बोले रे गजबी बाग में।
मीनाक्षी के सुरों को, मीनाक्षी की आवाज़ की जो खनक है, उसकी जो मिठास है, उसको सुनते हुए और समझते हुए अगर उनको haryana की लता कहा जाए तो भी कोई गलत नहीं होगा। आपकी आवाज़ में वो क्लास है जो एक नायिका की आवाज़ में चाहिए होती है, और तो उस लिहाज से हम अगर आपको ये टाइटल भी दें कि haryana की लता, तो वो भी सही फिट होगा आपके, haryana के लिए परफेक्ट होगा, क्योंकि एक ख़ास बात यह है कि जो सुर हैं और जो भाव है वो वही है जो बॉलीवुड में होता है, और साथ में haryanavi tone, haryanavi accent perfect है।
सर ये तो ये तो बहुत बड़ा टाइटल है। और अगर ये
पहले haryanavi गायकों के साथ यही दिक्कत रहती थी, खासकर महिला जो गाती थी या तो उनकी टोन ठीक नहीं होती थी, जिसकी टोन ठीक होती थी उसके सुर ठीक नहीं होते थे।
सर मैं haryana की ही बेटी हूँ, तो बचपन से haryanavi ही बोलते थे घर में, इसीलिए टोन भी परफेक्ट है।
तो इसके साथ आपने एक गाना और बताया था अभी, ये आठवां वचन।
हम्म मात मने मरवाए।
हाँ,
हम्म
मात मने मरवाइए ना, मात मने मरवाइए ना, थारी शान देखना चाहूँ सू, गर्भ ते बाहर लिकड़ के हिंदुस्तान देखना चाहूँ सू, गर्भ ते बाहर लिकड़ के हिंदुस्तान देखना चाहूँ सू।
वाह, बहुत खूब, भाव बहुत अच्छा है आपका इस गाने की जो लाइन है उसके हिसाब से भी। इन गानों के सिवा और कोई गाना आप शेयर करना चाहें हमसे?
और कोई गाना सर, एक भ्रूण हत्या पे ही एक जानकी शॉर्ट फिल्म आई थी यूट्यूब पे, तो उसमें है एक, वो भी मेरा फेवरेट है।
हाँ, सुनाइए।
चिड़िया न कोयल न तेरी लता, बेटी हूँ मैं ये है मेरी खता, कर दे मुझको जग से जुदा, बिन डोली के तू कर दे विदा। पर कौन कहेगा बाबुल तुझको, पर कौन कहेगा बाबुल तुझको, मेरे बाबुल ये तो बता, मेरे बाबुल ये तो बता।
वाह, बहुत खूब। ये तो गीत हो गए जैसे आपने कन्या भ्रूण हत्या के लिए गाया है, है ना, या दूसरा आपने पी पी पर यह बोल गाया है। एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हुआ haryana में, रामायण को haryanavi में कन्वर्ट किया गया था।
जी सर, और वो आपने ही किया था सर।
हाँ, तो उसमें भी आपने गीत गाए थे, तो उनमें से कोई गीत आप सुनाना चाहें?
जी। ठुमके चाले से चाले ठुमके, ठुमके चाले से रामचंद्र, बाजे पैंजनिया, ठुमके चाले से रामचंद्र। छोटे छोटे पाया ने धरे से धरा पे, उठे से चाले से पड़ जावे राम जी। दूध कटोरा ठाके वो मटके से, दूध कटोरा ठाके वो मटके, कागा ने पिलावण जावे से राम जी, कागा ने पिलावण जावे से राम जी, पकड़ पिता की बैया बैया बैया, ठुमके चाले से रामचंद्र, बाजे पैंजणिया, ठुमके चाले से रामचंद्र।
जो मैंने अभी अभी टाइटल दिया था haryana की लता, आप भी मेरे से सहमत होंगे ये गाना सुनकर, क्योंकि ये गाने की कंपोजिशन रविंद्र जैन जी ने बनाई थी बम्बई में, जब रामानंद सागर की ये रामायण बनी थी। और इस रामायण को जब हमने haryanavi में कन्वर्ट किया तो mukeshverma जी ने, इनके पति ने ही पूरे इस म्यूज़िक को संभाला था, इस सारी रिकॉर्डिंग को संभाला था। तो उन्हीं के निर्देशन में इसका ये हरियाणवीकरण हुआ और कितना खूब आपने उसी भाव को रखते हुए, भाव वही रखा है, उसी क्लासिकल टेस्ट को रखते हुए और haryanavi के शब्दों को भरते हुए सुभाष शर्मा जी ने इन शब्दों को ट्रांसलेट किया था। तो मैं ये बात मेंशन करना चाहूँगा। तो ये बहुत अच्छा आपका कंट्रीब्यूशन रहा है और मैं ये मानता हूँ कि ये सिर्फ आज का काम नहीं है, ये सालों सदियों तक रहेगा कि एक haryanavi का ऐसा नस्ल सुधार कार्यक्रम भी हुआ था। <laughs> ये काम जो था ये haryanavi को,
साथ में सीता जी के जो डायलॉग्स थे उनकी भी आवाज़ मैंने दी थी सीता जी के।
हाँ, बहुत सारे हमारे कार्यक्रमों में टाइटल सॉन्ग मीनाक्षी के गाए हुए हैं।
सबके दिल पे छावेगा कसूता रंग जमावेगा, सबके दिल पे छावेगा कसूता रंग जमावेगा, यो सबका मन हर्षावेगा म्हारा andy Haryana, यो सबका मन हर्षावेगा म्हारा andy Haryana.
आपने बहुत सारे चैनल के गीत गाए हैं हमारे, उनमें से कोई गीत अगर आप गुनगुनाना चाहें तो।
बेबे आवे से जी सा बरसे से मीसा, आया से जब ते andy Haryana. बेबे आवे से जी सा बरसे से मीसा, आया से जब ते andy Haryana.
वाह, बहुत खूब। जैसे आप इतने सालों से गा रहे हो, आप मंच पे गा रहे हो, आप एल्बम्स में गा रहे हो, कैसेट्स में गा रहे हो, टीवी पे गा रहे हो, कभी सरकार की तरफ से कोई प्रपोजल आया आपके पास?
सर सरकार की तरफ से ऐसा कोई प्रपोजल नहीं आया। और जैसे कला परिषद है, वो कलाकारों के लिए उनको कुछ मतलब करना चाहिए, ऐसा कुछ उनकी तरफ से कुछ नहीं आया। पर वो कंपटीशन करवाते रहते हैं कि सिंगिंग के, तो उसमें एक बार मैंने भाग लिया था, तो उसमें तो मैं प्रथम स्थान प्राप्त किया था, मैंने रागनी गाई थी एक और पुरस्कार प्राप्त किया था उसमें। तो बाकी ऐसा कुछ नहीं है सरकार की तरफ से, नहीं, रूटीन में कोई बुलावा नहीं आता।
लेकिन ऐसा रूटीन में उनकी तरफ से कोई बुलावा नहीं आता है? ये जो भी लोग इस विभागों को संभाल रहे हैं वो ज़रा ध्यान दें कि टैलेंट कहाँ है और आपके बुलावे कहाँ जा रहे हैं, क्योंकि जो टैलेंट अगर आपके प्रोग्राम में भी फर्स्ट आ चुका है और हर तरीके के कमर्शियल काम में उनका नाम है और चैनल पे तो हर, सारा दिन इनकी आवाज़ चलती है इतने सालों से, उसके बाद भी आपके कानों तक नहीं पहुंच पा रही। आप ज़रा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि कहीं ना कहीं राज संरक्षण, सरकार का संरक्षण मिलना ज़रूरी है। अगर जो लोग संगीत का काम कर रहे हैं या इतने सारे विद्यालय हैं, इतने सारे विश्वविद्यालय बन गए हैं, उनमें संगीत के विभाग हैं या संगीत से संबंधित काम है, तो ऐसे बच्चों को मुझे नहीं लगता कि नौकरी मांगने की ज़रूरत पड़नी चाहिए। तो सरकार की तरफ से ऑफर आना चाहिए टैलेंट के लिए, ये अभी तक तो हो जाना चाहिए था। अगर नहीं हुआ है तो अभी भी अगर इस पर संज्ञान ले लिया जाए तो बहुत अच्छी बात होगी, क्योंकि इस ऐसे टैलेंट को बार बार मंच पे बुलाने की ज़रूरत है, तभी वो नए बच्चों के लिए एक अच्छी इंस्पिरेशन बन सकती है, नहीं तो ये नेग्लिजेंस दिखती है विभाग की तरफ से। अब अगर आप हम कहें कि आगे क्या करना चाहते हैं, जो आपने सोचा है, कि संगीत के क्षेत्र में ऐसा कुछ हो तो बहुत अच्छा होगा?
अ, सर मैं गाने काफ़ी गाए हैं, खूब गाए हैं। अ, जो लोग बना रहे हैं एल्बम, कोई किसी की डिमांड पे भी गाया है या मतलब जो, लेकिन अपने मन का मैं आज तक नहीं कर पाई हूँ, जो मेरे मन का होता है।
तो क्या चाहते हो, मतलब आपके मन से हो तो कैसा कैसा हो?
मैं ये चाहती हूँ कि कुछ हिंदी भी करूँ और haryanavi अपनी संस्कृति को आगे बढ़ाने के लिए haryanavi जो अपने फोक हैं पुराने, उनको चुन के उनको क्लासिकल तरीके से गाऊँ।
हम्म।
जैसे एक तो अपना फोक काफ़ी इजी होता है, औरतें गाती हैं, तो उसको थोड़ा सा मुश्किल बना के किसी राग में उसको लेकर और गले का प्रयोग करके अपनी सिंगिंग का, तो उनको आगे लाऊं, हो हमारा फोक अपना।
मैं ये पूछना चाहूँगा आपसे, क्योंकि haryana में आजकल एक नया फैशन आ गया है, आज गली गली में गायक है, मैं गांव गांव में नहीं कहूँगा, गली गली में गायक है, और रैपर तो बहुत घने हो रहे हैं, है ना? <laughs> तो haryana में जो नए बच्चे गायकी में आना चाह रहे हैं उनको आप क्या शिक्षा देना चाहेंगे या कोई टिप्स आप शेयर करना चाहेंगे?
अ, उन बच्चों को मैं ये कहना चाहूँगी कि सबसे पहले संगीत है जो, उसका शौक़ होना एक बहुत ही अच्छी बात है, हर किसी को नहीं होता, जिसको भी है वो सबसे पहले सीखे, अपने आप को, अपनी आवाज़ को सुधारें और रियाज़ करें। अच्छी गायकी जब उसके अंदर आ जाए, थोड़ा सा उसके अंदर गुण आ जाए गाने के, तो ही वो जाके अपना गाना रिकॉर्ड करे। क्योंकि अगर वो बिना सीखे, वो आज उसके अंदर शौक़ है, वो ये चाह रहा है कि मुझे शौक़ है मैं गाता हूँ, तो कल मेरी कैसेट मुझे अपना गाना भाई मार्केट में डालना है करके, वो ये ना सोचे, जल्दबाजी कोई ना करे। क्योंकि अगर उसने कोई गाना डाल दिया मार्केट में, यूट्यूब पे डाल दिया और उसको हम सब देखें या haryana से बाहर जो भी देखें, तो वो हमारी संस्कृति को ही प्रभावित करता है। लोग तो यही कहेंगे बाहर वाले कि देखो haryana का है ये गाना। अगर वो अच्छा ना करे, वीडियो अच्छा ना करे, ऑडियो अच्छा ना करे, आवाज़ अच्छी ना हो उसकी, तो वो प्रभावित करते हैं कहीं ना कहीं हमारी haryanavi संस्कृति को। तो मैं ये चाहती हूँ कि वो सीख के अच्छे से अच्छा काम करें, चाहे टाइम लग जाए, कोई दिक्कत नहीं है, टाइम लग जाए उनको, पर काम अच्छा करें, वीडियो ऑडियो, तो बाहर वाले भी लोग उसकी तारीफ़ करेंगे।
सुन लिया बालको, घनी तावड़ में ना रहा करो नंबर बनाने के। मीनाक्षी जो कह रही हैं वो ठीक कह रही हैं कि जब आप कोई गीत बनाते हैं तो आपका सिर्फ निजी नहीं रह जाता रिलीज़ करने के बाद, क्योंकि आजकल जो ये प्लेटफॉर्म है, चाहे वो चैनल पे आता है किसी पर, या चाहे वो यूट्यूब पे आप डालते हैं या आप उसको व्हाट्सएप से शेयर करते हैं, वो एक तरह से एक धरोहर बन जाती है, एक विरासत बन जाती है पूरे प्रदेश की। तो उसका अगर अच्छा बुरा उस पर कोई भी रिएक्शन आता है, खासकर जब नॉन haryanavi भी जो सुनता है या haryanavi वो जो haryanavi संगीत से दूर है, क्योंकि बहुत बड़ा haryana का वर्ग ऐसा है जो यूँ कहता है ना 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 बस अवॉइड, इसको दूर रखो, इसको दूर रखो। उसके पीछे कारण है कि चाहे वो शब्द होए या सुर होए, अगर आप अच्छा काम करोगे तो लोग जुड़ेंगे, तो ऐसा काम ना करो जिससे लोग टूटे। तो इस कंसर्न को समझते हुए आज का प्रोग्राम यहीं तक। तो फिर मिलेंगे आपसे और फिर से बात करेंगे लोकगीतों के बारे में। तो ये थी आज की मुलाकात मीनाक्षी पांचाल वर्मा जी के साथ। हम फिर मिलेंगे एक और हस्ती के साथ, तब तक नमस्कार।
MHARI MATTI MHARE LOG, MHARI MATTI MHARE LOG।